अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और मज़े में हैं। सॉरी, कुछ दिन मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर पाई, मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी, पेट में बहुत दर्द हो रहा था, मुझे लगा गैस हो रखी है, हस्बैंड को लगा कि भाई पसलियों में दर्द हो रहा है, सर्दी लग गई है, मौसम चेंज हो गया इसलिए। लेकिन मेडिसिन वगैरह भी ली है, अब मेडिसिन ले रही हूँ एक महीने के लिए, तो इसलिए पाँच चार पाँच दिन जो है मैं मतलब मोना के गाइडनेस में जो वो कह रही थी वही खा रही थी। ज़्यादातर मैं जो है ना दही के अंदर हस्क डाल के और चीनी के साथ वो खा रही थी और कुछ फिर मैंने दूध के साथ कुकीज़ वगैरह भी खाई हैं और थोड़े बहुत नान भी खाया है। तो ये सब खा रही थी सालन वगैरह के साथ, मतलब नान सालन के साथ खा रही थी। तो ये सब खाया था मैंने और इसी के साथ जो है मैंने चार पाँच दिन गुजारे हैं। आ, कोई कोलेजन, ए सी वी विनेगर या मल्टीविटामिन्स वगैरह मैं कुछ भी नहीं थी ले रही। तो लेकिन जो है मतलब फुल ऑन कुकीज़ वगैरह और नान ये सब खा खो के मैंने जो है ना चार पाँच दिन गुजारे हैं। नान कोशिश करी थी ना खाऊं, लेकिन फिर भी बच्चों को खिलाते खिलाते खा लेती थी। और कुकीज़ जो है वो मैं इसलिए खा रही थी कि ना पेट में बहुत जलन सी भी हो रही थी, तो मैंने वो ठंडे ठंडे दूध के साथ तीन तीन चार चार कुकीज़ खा ली। तो ये किया था। तो ये था जी सिक्सटीन डे और कल से मेरी तबीयत जो है थोड़ी बेटर हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, दर्द भी किया है और कोई जलन भी नहीं है। तो इसीलिए अब मैंने दोबारा से जो नॉर्मल रूटीन मेरी यही थी वही मोना ने दोबारा शुरू करा दी है। मैं मोना का लिंक इधर टैग कर दूँगी इस टिकटॉक में भी और इंस्टाग्राम में भी, अगर आप लोगों को कांटेक्ट करना है तो आप उनको कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सुबह सुबह हम गए थे पार्क में, वहाँ पे डक्स को खाना वगैरह खिलाया। फिर मैंने वेट चेक किया, एक हफ़्ते के अंदर एक एक किलो दो सौ ग्राम कम हुआ है। और ये देखें जी, मैं पैन, ये जो नया पैन है ना, ये माशाल्लाह बहुत अच्छा है। विदाउट ऑयल जो है मैं इसमें एग वगैरह बनाती हूँ, बिल्कुल भी जो है ना स्टिक नहीं करता, बहुत अच्छे से हो जाता है। मैं ये भी जो प्रोडक्ट्स हैं मैं इधर टैग कर दूँगी, हस्क भी और ये पैन भी, अगर आप में से किसी को चाहिए तो आप ले सकते हो, ठीक है। लंच और डिनर जो है वो काफ़ी हेल्दी ऑप्शन था। ये मेरा जो ब्रेकफास्ट था और हमने छोड़ा था, मैंने यही खा लिया ब्रेड के साथ। और ये मेरा लंच था, मैंने कबाब बनाए थे और साथ जो डिनर था वो तो आज था ये जी लेटेस्ट बर्गर या रोल, क्या कह लें, रोल था। <laughs> ये खाया था, ये इतना मज़े का बना था। शामी कबाब का ये वाला मैंने बनाया था। आ, थोड़ा सा सैलड अपनी मर्ज़ी का डाल लें, थोड़ा सा आप ऊपर सॉस अपनी मर्ज़ी का डाल लें, तो ये बड़ा मज़े का बन जाता है लेटेस्ट के अंदर। ऐसे कोई भी आपको ना वो वियर्ड सा टेस्ट नहीं फील होगा, मज़े का लगेगा, ठीक है। आप लोग भी ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर लें। आ, दो हफ्ते में मैंने देखा जाए तो ऑलमोस्ट फाइव पाउंड के आसपास वेट लूज़ कर लिया है मोना की हेल्प से। आप लोग भी उससे कांटेक्ट करना चाहें तो कर लें। अल्लाह हाफिज़।